नमस्कार, इस वीडियो में हम कक्षा-4 की ईवीएस की पाठ्यपुस्तक से Path-15(kahan kahan se jal के बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर करेंगे। प्रश्न नंबर एक, धरती से पानी वाष्पों के रूप में ऊपर चले जाते हैं, जहां से बादल के रूप में बरसते हैं। ये वाष्प मिलकर बादल बनाते हैं। बादल बनाने की क्रिया है और इसके लिए विकल्प हैं वाष्पीकरण, संघनन, मेघीकरण, निर्जलन। और इसका सही उत्तर होगा विकल्प ख, संघनन। जो ये सारी प्रक्रिया यहाँ पर बताई गई है, धरती से पानी वाष्प के रूप में ऊपर जाना और बादल के रूप में बरसना, ये वाष्प मिलकर जब बादल बनाते हैं, इस बादल बनने की क्रिया को क्या कहते हैं? संघनन। प्रश्न नंबर दो है, गीले कपड़े हवा में या धूप में डालने पर कुछ समय बाद सूख जाते हैं। इन कपड़ों का सारा पानी उड़ जाता है। इस प्रकार से पानी का उड़ जाना क्या कहलाता है? संघनन, वाष्पीकरण, सुखाना, उड़ना। और इसका सही उत्तर होगा विकल्प ख, वाष्पीकरण। प्रश्न नंबर तीन है, आजकल गाड़ियों में हम विभिन्न प्रकार के इंजन देखते हैं, जैसे diesel engine, petrol engine, gas चलित इंजन। ऐसा ही इंजन है भाप इंजन। भाप इंजन का आविष्कार किसने किया? और इसके लिए विकल्प हैं Rudolf Diesel, Graham Bell, Edison, James Watt. और इसका सही उत्तर होगा विकल्प घ, जेम्स वॉट। प्रश्न चार है, नदियां पहाड़ों से निकलकर मैदानी इलाकों में दौड़ती हैं। नदियां अंत में किस में मिल जाती हैं? और इसके लिए विकल्प हैं सागर में, खेतों में, सूख जाती हैं, वापिस चली जाती हैं। और इसका सही उत्तर है विकल्प क, सागर में। प्रश्न नंबर पाँच है, भारत में सबसे लंबा बांध है हीराकुंड बांध। यह बांध किस नदी पर बना है? इसके लिए विकल्प हैं कावेरी, महानदी, गंगा, गोदावरी। और इसका सही उत्तर है महानदी, विकल्प ख। प्रश्न नंबर छः है, जल के विभिन्न स्रोत हैं, कौन सा स्रोत प्राकृतिक नहीं है? नदी, कुआं, झरना, वर्षा। इसके सही उत्तर है विकल्प ख, कुआं।
जल का कृत्रिम स्रोत है तालाब, झरना, नलकूप, नदियाँ। और इसका सही उत्तर है विकल्प ग, नलकूप। प्रश्न नंबर आठ है, जमीन से या चट्टानों से कई स्थानों पर अपने आप गर्म पानी निकलता है, उसे डैश कहते हैं। क चश्मा, ख नदियाँ, ग तालाब या घ झरना। तो इसका सही उत्तर होगा विकल्प क चश्मा। प्रश्न नंबर नौ है, चश्मे का पानी गर्म किस कारण होता है? क्लोरीन, गंधक, पोटेशियम, सोडियम। इसका सही उत्तर होगा विकल्प ख गंधक। प्रश्न नंबर दस है, हरियाणा में सोहना नामक स्थान पर गर्म पानी के चश्मे हैं। सोहना किस जिले में है? गुरुग्राम, पंचकूला, फरीदाबाद, कुरुक्षेत्र। सही उत्तर होगा विकल्प क गुरुग्राम। चश्मे के गर्म पानी में लोग स्नान करते हैं। यह स्नान लाभकारी होता है। किसके लिए? हृदय के रोगों के लिए, चर्म रोगों के लिए, दिमागी रोगों के लिए कोई प्रभावी नहीं है। और इसका सही उत्तर होगा विकल्प ख, चर्म रोगों के लिए। प्रश्न नंबर बारह है, यमुना नदी पर बांध बनाया गया है हथिनी कुंड बैराज। यह बांध हरियाणा के किस जिले में बनाया गया है? सोनीपत, पानीपत, यमुनानगर, हिसार। और इसका सही उत्तर है यमुनानगर विकल्प ग। तो इन सभी प्रश्नों को आप अच्छे से समझें और याद करते हुए अपनी कॉपी में इनको लिखें। धन्यवाद।